कि इस साड़ी में तुम इदम परी लग रही हो कि यूँ है मेरे गालों को छूने के लिए बेताव हुई जा रही हो तुझे क्या लगता है तुझे कोई लड़की मार नहीं सकती क्या ऐसे गुस्से में जब लड़किया घूर के मुझे देखती है तो मुझे बहुत प्यारी लगती है तु सच में मुझे मारना चाहती है बोल ला एक महीने बाद इसी दिन इसी वक्त और इसी जगह मैं तुम्हें मारूंगी देदो बाबु देदो बाबु दो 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 बाबु दो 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 बाबु दो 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 दुबबाई से सेंट लाया चापान से पाउडर ला बाबु जी आपका पर्स क्यों बाबु ऐसे क्यों देख रहे हो पर्स आपका नहीं है क्या मेरी है तो फिर पर्स दिया फिर भी पैसे नहीं मिकाल रहे बाबु की किपा है बाबु जी देदो बाबू धूंपलाए नहां बढूसे लोग टरते हैं मुझसे ताओब ताओबा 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 सैनु टेरी अंट्रि सूपर हिट है सेनु ठोड़ा जोड़ से का ना आप मेरे पीछे क्यों आ रहा रहे यह शाहिए दिखा निकें तो भीख देंगे क्या अभे भीख नहीं नियाए दिलाओंगा तेरे जैसे बंदे को ऐसा दिखना चाहिए तुझे डॉलर मिलेगा भिगारियों का सूपर स्टार साहब टी पीने का पैसा नहीं है तो पर यह टीशर्ट क्यों इस चेंज की वज़े से तिरा रेंज और बढ़ हैं दिखा आए सिमा तिखा थाओ था यहीं हेल आば करी अ कि गूंदिक अलो पूर्स को तुने मुझे लौटा दिया जब तुने मेरी मदद की तो मैंने तेरी मदद की हिसाब बड़ाबर आपका नाम क्या है बाभु जी बंदे को गनेश कहते हैं निक्नेम जैकी दाद्व गुड मॉर्णिंग जेंटलमें बूर्णिंग प्लीज सिट आउन आज आप लोगों की पुलीस ट्रेंणिंग कम्प्लीट होने वाली है आज last class है इसलिए एक interesting character से मिलवाता हूँ उसका नाम है वैरागी वैजाक सिटी का king वो किसी को नहीं दिखता है कहां रहता है किसी को भी नहीं पता इसका नाम है भवानी उर्फ बैगा पिरागी ने भवाने को किस वज़े से मारा यह किसी को नहीं पता लेकिन कहां मारा है यह सब को पता है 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 दो जो जोड़िए अधर नहीं किसी ने इसको कार्ट किया है कहा रहा है नहीं को जब कर दोतो है जा अम को ही जाने शीने है तंधर तो है आव अवानी है मेराना सॉमने आतम है तो पर लाक प्रवानी ही तुवली साथ चैलू यहाचा तूम तुम वही होना जो मेरी दुकान पर काम करते थे मुझे बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा नहीं भाई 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 छोड़ दो मुझे मैं भी बड़ा होकर उसके जैसा ही बनूंगा तू बड़ा तो होगा पर उसके जैसा नहीं बन पाएगा उससे भी बड़ा हो गया हूँ मैं बच्पन में तुने कहा था तू उसके जैसा बनेगा तब मैंने तुझे पागल समझा था बच्पन से ही तू उसके हरकतों पर द्यान देता आ रहा है ताक कि तू पुलिस के हाथों में कभी पढ़ न जाए इसलिए पुलिस की ड्रिस पहन कर तूने उसके सारे लोगों को माल डाला तू वाकई बहुत महान इंसान है आज से तू आज से तू आज से ही तू इस कि अलाबा कुछ भी पता नहीं होना चाहिए क्यों मैंने बहुत दिनों की कोशिश के बाद उसे मारा है ऐसा मौका मैं किसी को भी नहीं देना चाहूंगा इस दुनिया में बैरागी हो या भगवान हो उसके ना दिखने पर ही उसका डर होता है भगती होती है आज के बाद तु अब किसी को दिखाई नहीं देने वाला सिर्फ तेरा नाम सुनाई देगा सबको इसका में ध्यान रखोंगा भवानी का खोन करने के बाद बैरागी ने ऐसा पोस्टर पूरे बैजाक में लगाया था इसी पोस्टर की वज़े से ये पता चला कि उसका नाम बैरागी है आज पहली बार तुम्हारा नाम पेपर में आया है आज के बाद ऐसी खबरें सभी लोगों को हर दिन हर पल सुनाई देगी आकाशवानी का ये विशाखा पत्नम केंद्र है कॉंट्रेट के विवाद के चलते बैरागी ने भवानी को माँ डाला शहर के गली गली में गुंडागरती बढ़ती जा रही है साथी बैरागी का नाम भी फैलता जा रहा है किसी की नजर में नहीं आने वाला बैरागी बैजाग पे कबज़ा कर लिया है फिलहाल तो बैरागी गौन है कहा रहता है ये किसी को नहीं पता कौन सा डील कैसे करेगा उसके साथ ही कौन-कौन है ये भी नहीं पता इतने बड़े नेटवर्क को वो कैसे हैंडल करता है ये भी हमें नहीं पता उसके खिलाब बहुत सारे केस दर्ज हैं लेकिन हम उसे पकड़ नहीं पाएं इस बैरागी की वज़े से हमारा पूरा पूरा पुलिस डिपार्टमेंट परिशान है सर उसके बारे में इतना सुनकर उसे एक बार देखने की इच्छा है सर ओ प्लीज डॉन्ट राइट क्योंकि जो भी बैरागी को देख लेता है वो बच नहीं पाता हालो हा पापा पंदर साल के बाद तु वैज़ाग सिटी गया है गर का काम तुमने अभी तक शुरू किया या नहीं पापा थोड़ा बीजी था इसलिए उसके बारे में भूली किया तुम कहां बीजी होगे मैं यह जानता हूं इंग्लिश के हेल पी यह चार लेटर जब तक तु भूलेगा नहीं न तब तक सुध्रेगा नहीं समझ गया हाई हलो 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 उसका फोन ओन है फिर भी वो कोई बात नहीं कर रहा है देखो मेरी लाइफ की वाइफाई आखिर मेरा दिल कनेक्ट हो ही गया यह वाइफाई अगर वाइफ बन जाए तो लाइफ एक्दम सेट हो जाए बहुत अच्छा होगा बेटा ममा आप कल वे हम यहां लाइन पर हैं और तुम किसी और को लाइन मार रहा है हलो पापा ठीक से सुना लगता है अपना बेटा हेलप लाइन से बाहर आकर लव लाइन में गिर पड़ा है सामने लड़की क्या आ गई तो बेटा माबाप की आवाज भी निसुनाई ते रही इस बारेश की वज़े से की सिगनल मिस ना हो जाए क्या वाद ससुराल जाने के लिए रास्ता बहुत साफ नजर आ रहा है टाड़ी चलती हूँ हां हां ठीक है कंप्यूटर कल रही हो कराटे ग्लास यह क्या है पल्लवी लड़कियों को टीवी देखकर खाना पकाना सीखना चाहिए यह मार्शिल आर्ट किसलिए बेटा टाइगर हेरन को सोसाइटी लड़कियों को हमेशा से कमजोर समझती रही है इस साड़ी में तुम इदम परी लग रही हो कि यूँ है मेरे गालों को छुने के लिए बेताव हुई जा रही हो तुझे क्या लगता है तुझे कोई लड़की मार नहीं सकती क्या ऐसे गुस्से में जब लड़किया घूर के मुझे देखती है तो मुझे बहुत प्यारी मुझे मारना चाहती है एक महीने बाद इसी दिन इसी वक्त और इसी जगह मैं तुम्हें मारूंगी अब मैं अपना चालेंज पूरा करने के लिए ही कराटे सीखने के लिए जा रही हूं माम देखा आपने सुन लिया आज कल ये मेरी बात बिलकुल नहीं सुनती तुमने इसको मेरा नाम भी पता है मैं सब जानती हूं गनेश हां तुम हर पल सीचीटीडी कैमरे के जैसे मुझे देख रहे हो ना अरे बाप रहे मैं इसको देखता रहता हूं ये भी इसको पता है एक बात बताव मुझे इतना प्यार करने के पीछे तुम्हारा लॉचिक क्या है अरे लव का लॉचिक क्या होता है आई लव यू सो मच गनेश हां अरे पापरे फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट करने से पहले इसने मेरा लव एक्षप कर लिया अरे गनेश तेरी तो निकल पड़ी यार बाई गनेश ओ तेरी ये तो इस गनपती बापा को बोल रही तो आप लग जाए पीछे आई डी है क्या वोटर आई डी वी है मेरे पास अंदर वोटिंग नहीं फाइटिंग चल दीये जाना है क्या और आपरे मुझे गुलाब के फूल को हासिल करने के लिए लडाईया लडनी होंगी चलो निकल निकल नहाँ से चलो जाओ एक बार दे वापस क्यों आया मुझे देखकर साला अपना मुझ छुपाने की कोशिश कर रहा है अरे वाह लगता है चला गया अच्छा उसने देखा नहीं आज नहीं तो अरे भाई गनेश कव आया तू मैसेज भेजा था पढ़ा नहीं मैसेज पढ़ा इसलिए तो रिसीब करने नहीं आया मुझे देखकर मुझे चुपा रहा था अरे नहीं मेरा सिक्का गिर गया था उसी को ढूंड रहा था चबनी की अकल यूज करना चोड़ और यह पता यह अरे बचपन में तेरे पहर पर पट्टी बादी थी और तूने कहा था कि तू मेरी जिंदीगी बदल देगा लेकिन तू भाग गया और मुझे नौकरी करनी पड़ रही है एक बात बता मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तू मुझे ढूंटे-ढूंटे आया है अभी मैं त देखा है मैं उस पर से अपनी नजर हटाई नहीं पा रहा हूं तुम्हारी गर्दन अकड़ गई होगी नेगेटिव फेलो वो मेरे दिल की प्यास है और सीनो तू पानी की बोतल की तरह है मेरी मदद कर दे भाई फिर से मदद एई तेरी मदद करूंगा तो तू फिर से मु चाहिए तो फिर मैं एमडी बन जाता हूं एमडी बनना कोई खाने की चीज है तो आफिस वही बना दे यार तो फिर मैं क्या करूंगा अस्पताल जाकर हिलाज करा बचपन तुझे चोट लगी थी तो मैंने तेरे पैर पे बैंडेज लगाया था आज तूने मेरे पूरे श चेकलवाला कौन है यही है यहां का इन चार्ज और ओफिस का मैनेजर भी अगर इसे तुने मैनेज किया तो मेरे साथ रह पाएगा यह आफिस वाइटी लाने के लिए उटी चला गया क्या है यह तुम ममी के डमी कैसे बन गए आपका सर्विस फास्ट करने के लिए मैं इसका फ्रेंड हूं सर मैं हूँ गनेश लोगों की तकलीफ करता हूं लेस बड़ाया तकलीफ लेस करने पर तुम आफिस बाइकम काव बाइज ज्यादा लग रहे हो काव के बारे में तो नहीं जानता लेकिन जब पैदा हुआ तो डॉक्टर ने ऐसा कहा था तुम तो करने वाला दोस्त मैं पहली बात देख रहा हूं तुम्हारा करेक्टर बहुत क्लीन है यह सब कुछ क्लीन कर दूगा एक बर छूने तो दीजी है कर दो यह कहा है आज की ग्लास बहुत इंपॉर्टेंट है मिस्स नहीं कर सकते लेट्स को अहां चल लेट्स को अ लॉरी के सामने तो यह नीबू है और यह लॉरी को खीच के ला रहा है कुछ तो जोल लग रहा है मास्टर के बारे में तू नहीं जानता एक दिन मास्टर ने मालगाड़ी रोक लिया था फिल्मी तकनीक से मालगाड़ी क्या प्लेन को भी रोक सकते हैं क्या मतलब है यह फिल्मी तकनीक है बिल्कुल हॉलिवुड वाली अब यह एक दम आलग टाइप की एंट्री करेगा जैसे हीरो करते हैं अब यह क्या कर रहा है इसको बोल रहा है यह तो रिंग मास्टर लग रहा है मास्टर इतनी बड़ी लॉरी को आपने अपने लेफ्ट हैंड से कैसे रोक लिया परेभाबू यह तो मुझे कोई भाइस चरवाने वाला लग रहा है इसे तो मैं चारा खिला-खिला के मारूंगा अपने यह लड़की च्छोटी सी बात में असा रियक कर दिया जब मैं चा प्यारी फिलिंग को अपने दिल में ही दबा के रखो एक स्पेस मत करो बेभी मास्टर मैंने अपका परफॉर्मंस टीवीटी में देखा है लाइफ कभी नहीं देखा लाइफ में अगर एक बार लाइफ देखने मिल जाए तो इन लोगों को भी कुछ नहीं आता हम जो बताएंगे मारलीन ब्रेंडों माटेरियल है नहीं और दुकान खोलके बैठा है तेरी दुकान को अभी बंद करता हूं आजा आजा परफेक्ट इसे बैठ इन लड़का ऑफिस बॉय मास्टर क्यों बाइब करने आए और चाइधिंग कर रहे हो बाहर बेजो इसे अभी के अभी नया ऑफिस बॉय कहां से भी लेगा मास्टर आपको पेन होता है एंपूस्त हो अगर सहीं जगा लगा तो बुरूस्ली को भी पेन हो जाए तुम लोग दिश्कसन बग करो पहले से रूल रेगुलेशन बगाओ आज कर दिन खराब है आज की क्लास कैंसल मास्टर आज तो आप लेग मॉव्मेंट्स उखाने वाले थे नो वान वीक तक नो मुव्मेंट्स बूद रॉनिंग मास्टर नाइस मिटिंग यू ए मिस्टर भेजा नहीं है क्या मेरा भेजा फ्राइंग पैन पर रखा हुआ है मैं तुम से क्या कह रही हूं और तुम मुझसे क्या कह रहे हो क्या हम लोग भेजे के बारे में बात नहीं कर रहे हैं तुम ने क्लास को डिस्टरब क्यों किया अरे क्लास को छोड़िए हुजूर आपका का एकड़म क्लासिक है मैं क्या कह रही हो और तुम क्या कह रहे हो यह देखो गने तुम इस जल्दी से सजा दे दो यह सुधर गया तो माफ कर देना कि यह याद कि इसने मुझे होड किया है सुन लियाना सुना वाली के शॉडब है तो यह दो है मैरागी का आदमियों तेलंगा ना का रेने वाला कितने का यह पैकेट दास रुपे का भाई जो निकाल लेकिन क्यों भाई मैरागी का फ्लेटाँ अदेता हो भाई यह लो भाई कियो सुदर्शन डेडि नमस्टे ना भाई कि रहे मेरे सामने सिग्रेट जलाते है रहे है लाइटर निकाल भै कि अवे सा गुर्ता का यह रहे और अख निकाल के आम्लेट बना दूंगा मैं कौनू पता निये क्या रहे सब्सक्राइब लाइटर में चाइना है यह थे सिग्रेट भी तेरी दुआ भी तेरा पीले है अब बाइक के सालेंसर पे तलवार चुपा के रखता है क्या समस्ता है मैं डरूंगा पहलागी का अदमी हूँ डरूंगा नहीं रहे होगा यह वाटाइट चल्ड़े चल्ड़े आगे अफ्ता लेने का है यह रेडवाइन पी अरे गनेश तु हमेशा मुझे यही क्यों पिलाता है बच्पन में जब मेरा गला सूख रहा था तो तुन्हें अंगूर का ज्यूस पिलाया 20 साल बाद उसका क्या होगा वह सड़ जाएगा येस सड़कर उसका वाइन बनेगा अगर इसे पी ओगे तो चे दोस्ती के बीच का फारक ही नहीं मालोम है माइन पिले समझ में आएगा नहीं यहार मैं इसे नहीं पिऊंगा बिल्कुल नहीं देखा समझ गया ना अरे यार वह अपने मैनेजर के जैसा दिख रहा है ना अपने पी रखी है ना अरे बाबर इनको कैसे पता सल गया तू इसने मास्तर की लाइफ की बैंट बजा दूंगा अपनी डार्लिंग को अपना बना लूंगा एक आणा एक बंच में कैसे पेड को मारके गजाते है त्याली बजाओ आपने इतने बड़े पेड को कैसे तोड़ा मास्टर इसे तो असली पेड और नकली पेड का फरक नहीं पता है यह रूली ग्रेट मास्टर आपकी बॉड़ी तो बिलकुल ब्रैट पिट चैसी है लेकिन चोटा सा फरक है वह ब्रैट पिट है और यह बैड फिट शुट आप अब यह बताई आपने इतने बड़े प्रेड को कैसे किरा दिया मास्टर कराटे से सब हो सकता है यह तो कुंग फू था ना कराटे कुंग फू ताइकंडो मारलिन ब्रैंड यह तो हॉलिवड एक्टर ह सब्सक्राइब करें ना तो दो ना अभी 11 नहीं बज़े तो फिर क्यों आए हो देने के लिए लेकिन आने के लिए नहीं है तुम निस्टब क्यों कर रहे हो इसे चोड़ो चलो अपना वर करते बेवी इसे वर्क नहीं वर्क आउट के हैं शट अप मास्टर उस तरह के सब्सक्राइब करें तो क्या हो टाइम पर जूस नहीं प्योंगे तो गैस हो जाएगी जूस को खतम करके से चलता करता हूं इधर लेक्या सर्जी रून नंबर 33 के हिसाब से मुझे आपसे तीन फूट दूर रहना चाहिए है ना सब लोग चले गए अब कुछ बोलो ना चलना तुम्हें पसंद नहीं है क्या वो क्या है मेरा अलग क्लास है तो यह क्लास मेरी समझ में आता तुम्हें सेंस है क्या लाइसंस भी है मेरे पास मैं सेंस कह रही हूं और तुम लाइसंस की बात कर रहे हो जब सेंस होता तभी तो लाइसंस देते है ना नॉंसेंस उसमे में भी सेंस छुपा ढूंड के देख लो कुनेश आखे गनेश जी लो बात कर लो कि मैं हो गुरुओं का गुरू जोतिश में पारंगत भूत भविश वर्तमान बताने वाला जो हुआ वो बताऊंगा जो होने वाला है वो भी बताऊंगा ओ साम आपके चेहरे पर जो फायर है उसे टायर के पीछे छुपाने की कोशिश मत कीजिए जैसे आप दिख रहे हो वो हो नहीं और असल में आप जैसे हो वो आप दिख नहीं रहे गुरू की शबत खाके कहता हूँ आपकी जिन्दगी में अब मुसीबत आने वाली है क्या बखवास कर रहा है जाकर अपना काम देख मैं अपना काम ही कर रहा हूं इसे हलके में मत लो देख लिया अपने साब कववा भी काम काम करके कुछ कहना चाहरा है हां हां बताओ मैं सुन रहा हूं हां हां आपकी जिन्दगी में बैड टाइम की शुरूरात हो चुकी है जिन्दगी का पहिया चित्र-विचित्र तरीके से घूमने वाला है और जो पहिये को घुमायेग मुझे नहीं पता अरे बैया सुनियोंना ये बैरागी कहा मिलेगा मुझे नहीं पता तो तो ए भाई ये बैरागी बेड़ी पीना पॉड़ी के लिए आनी का रहा है यह कोई आवाज नहीं करेगा बेड़ागी का अदमी हो नमस्ते बाइब क्या परिशानी है कौने पर तू नहीं आपका फैन हो पस मेरा फैन शारुक और सणी लियोनी के फैन्स हो सकते हैं तो बहरागी के फैन्स क्यों नहीं अब ही लो बाइब नमबर मुझे जेल के सेल में आपकी वांटेड वाली फोटो नहीं अपने सेल्फी लेनी है अब बाई गलो समझ लिया मुझे बचपन से कुछ ऐसी यादाता है पकाड़ वो क्या है ना मैं वार्ड मेंबर के लिए चुनाओ में खड़ाओ मेरा निशान हांडी है अगर आप हांडी में बैठके फोटो कीचवाएंगे तो उस निशान को देखकर लोग मुझे वोट देंगे बैलेट बॉक्स में सिर्फ मेरे ही वोट पड़ेंगे और मैं जीच जाओंगा है अब आग क्यों लगा दिया अगर खाना पकाना हो तो आग तो लगान हुआ तो इसमें तेरा बटर चिकन बन जाएगा मुझे मुझे मूर्गा समझाए क्या बैरागी का अदमी हूँ कूल कूल ब्रो कूल अबे फूल रहने के लिए एसी में विटाया जाता है तुने तुम्हें ने नीचे आग लगा रखी है अगर तुम्हें इतना जल रहा है तो फुदक के बहार आजाओ ना जल्दी से किसी को कॉल नहीं कि तुम्हें बना के खा जाएगा यह मेरा अबे ओ कंग जूरे वक्त से पहले पैदा होने होने कहा अबे तू ए कौन आबे तो अबे आ मैं मुर्गा बन रहा हूं तुम्हेरा इंट्रोडक्शन पूछ रहा है अबे भाई को फोत है अरे कौन से भाई तू तो अपरचित का बाप लगता है अपने टोन को रिंग टों के जैसा क्यों बदल रहा है कुछ नहीं है आपका एक लड़का आपको देखने के लिए बहुत तरस रहा है भाई कहा है तू बता जल्दी हूल मार्केट के बाजू क ले भाई अपने लड़कों को भेज रहा है कमर के नीचे मेरा सब कुछ जलना है मुझे जल्दी सेहा से निकाल ले भाई बहुत तकलिफ हो रही है प्लीज अब हावा क्या कर रहा है निकाल ले मुझे लगता है भाई थोड़े से बिजी है इसलिए यह लेजी लोग आए अब ठीक है चलता हूं हलो हम कोई फिल्म देखने नहीं जा रहे है भाई के पास आ रहे हैं अभी तुझे पता चलेगा है मास्क दे हां यह अच्छा है अच्छा है ना चल बाई अब चल अरे वापरे कह नहीं गलती से नंबर भाई को तो नहीं लग गया था फिर से एक बार कोशिश करता हूं यहीं कहीं बज रहा है नवस्ते से कॉल मेरे बच्पन में मेरे मां बाप स्कूल टीचर और फिर मेरी बीवी ने भी मुझे इतना बुरा कभी नहीं बोला चल बोल क्यों किया था मैं तेरा तो नीचे जल रहा था लेकिन मेरा तो दिल जल वहाँ है कांस्टेबल इसे हांडी के साथ उठा के ले चाल अलो बैरागी कहा है हसुन तु बाहर बैरागी के बारे में पता कर रहा था ने इसलिए भाई ने तुझे बुलाया है बैरागी कि धर है बैरागी कि धर है ऐसा पबलीक में पूछता हूँ अब बता अज़ा क्यों अरे भाई मैं इंक्वाईरी कर रहा हूं इसमें तुमको क्या प्राब्लम है उसने मेरे बाप को मारा मैं उसे खतम कर दूंगा उसके खौन से पिता के बोटों पितिलक लगाउ उसके गुर्सी पे गबजे का इंतिजार तुम्हें 15 सालों से कर रहा हूँ वा क्या मकसद पाला है तेरी वजह से हमें खत्रा है तू अपनी इंक्वाईरी बंद कर दे पूरी तरह से मैं उसका नाम लेकर इंक्वाईरी करता हूं तो प्राब्लम है तो फिर मैं उसकी फोट पूर्टो दिखा तलाशी ले अगर मुझे टपका दिया तो तुझे बैरागी से कौन मिलाएगा हम दोनों का दुश्मन एक ही है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है प्लीज यार फोटो दिखा ना फोटो दिखाओं तुम उससे पहले उसे टपकाईगा उसे मारने वाला कोई भी हो उसके मरने के बाद कूरसी मेरी होगी तुझे बदला लेना है तो तु ले उससे लेकिन याद रखना तु अकेले नहीं मार पाएगा पीना मेरी मदद के आज से हम दोस्त होएं जिसकी कोई मदद नहीं करता उसकी उपर वाला करता है चल साथ में डून दें उसे अरे बच गया वेटा उसके सामने आपका सर जुकाने मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है वैरागे के मिलने तक इसकी जरूरत है बस वह मिल जाए उसके साथ साथ इसे भी काट डालेंगा अब भी इसे देख के तुमें क्या समझ में आया यही के आपको मच्छदानी की जरूरत नहीं है मास्टर इसको शॉट्काट लॉकट नहीं समझ में आया इसको अटोमेटिकली डरेट गेर मी डालना होगा यह तुमें तलवार लग रही है क्या नहीं यह है हमारी खांदान ही अगर बत्ती पुराने जमाने में चाइना के लोग डेंगू की डर से घर के अंदर जाके छुप जाया करते थे हमारे दादा जी तलवार लेकर लाखों मच्छरों का सर काट कर चाइनीज लोगों की जान बचाई थी एक छोटा सा मच्छर उनकी यहां गर लेकर यहां कर पाद यां बाघ यां użyख करना जाया है जरी फिक खर रहें क्या कि आपको भूझ्त कुए निघ crimine.. यह बता क्यों स्यादने करें मैं वाने क्या उस आफ के शाम के वू आपको चार बादाम खानी यह लीजिए के नीचे ब्रैकेट में प्रॉजिदी बादाम देना है ऐसा लिखा हुआ है तो टेस्ट करने के लिए निकना यह जाए तुम्हें दूसरे चार लाने चाहिए थे ना रूल के देना अब कल खा लेना क्यों मेरे जीवन के साथ च्रल्ले आए रहा है एक लाज पिगर इसने मुझी आंख मारी मास्टर क्यों रहे है क्यों रहे हैं तुनिस को आख मारी है यह मुझे आख मानने की च्रूब मैं सिर्फ फॉलो कर रहा हूं मैं इजद्दार परिवार से हूं इजद्दार परिवार और तुम कौन सा रूल फॉलो कर रहा है अगर कोई 9 फीट के फास्टले पर आपके करीब आता है तो मेरा काम है एक नजर उस व्यक्ति को देखना तो जब एक आख बंद करके देखता हूं तो ऐसा लगता है जैसे मैंने उसे आख मारी हो हूं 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 थोड़ी दिर पहले यहां एक आदमी बैठा हुआ था हूं बता सकते हैं वह कहां गया हूं यही है वह आदमी यह कौन है और तुम कौन हो मुझे क्या मालू मुझे परिशान मत करो सर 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 प्लीज बताई यहां इंदी आती है न तुम्हें कहान नहीं बता आज मेरे प्यारे चाइनिज नूडल्स हूं इतने दिनों से मैंजे में हुकूप समझ रहा था वांद करो कियों अब यहां तर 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 अब क्यों रहा है आप ठंड लग रही है ना ज़्क अंब तलवार है पर इससे नीचे हमरूत काट रहा था तो आपको क्या लगा मास्टर इसे फिर से काट करके दिखा दो नहीं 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 यह तरह ग्राफिक्स नहीं औरीजनल हूं यह साले चार मच्छर मेरी डालिंग को काट रहे थे इसलिए मैंने इन जारों को काट डाला मुझे तेरी नियत में अगर खोट नाजर आई तो तेरी गर्दन धड़ से अलग कर दूँगा नेरे प्यार के मामले में उंगली मत गुसेड़ना गुरू है तो गुरू की तरह रहे पारना पूरी इज़त उतार दूँगा है यहां मच्छर कुछ ज्यादा ही है इस कोईल को को जला के सोजा ठीक है आश्मान भवा हम तेरे बिना तुमने मेरी क्लास पे ना आने के लिए मास्टर को धंकी दी है ऐसा उसने इंस्टिट्यूट में क्यों आए हो मेरे सपने पर तुमने पानी पेर दिया तुम्हारी लाइफ में कोई गोल नहीं है क्या गोल क्या थोड़े दिनों पहले जो दूफान आया था तुम उसमें बच क्यों गए उस दिन में ओट ओव सिटी था मार दूंगी अगर ज्यादा बात की तो चुप रहो तुम जैसों से तो बात करना ही बेकार है ठीक है तो इनसे बात कर लो गनेश भगवान जी मैंने सच में आप पर बनी हुई फिल्म सौ बार देखी है अगर आप मुझे अपना सच्चा भग मानते हो तो आप अभी इसी वक्त क्या इसका हाथ पैर हाट किर्णी आपे बोल्ट के सारे पार्ट्स खरलब कर दीजिए अहां गनेश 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 इसे क्या है जी गनेश यूर फिनिश गनेश अरे तुझ नहीं लिगा तुझ नहीं वाना मुझे लगा तु तो गया मैं नहीं बल्की वो गई शारु कहन के तुन्हें मस टाइक्टिंग के गे आपनान दो बाजी आज तो डॉन भी और दॉन व पूरे पुलिस डिपार्टमेंट ने अपनी अपनी लाटियों से करके दो डाला मुझे भाई आपने मुझे इसमें घुसाया है ऊपर तो तोड़ फोड होगे नीचे खाफाट पचा है भाई एक बाल पता उस दिन आपको कोई लेकर गया था बाइरागी के बस लेक्या था तुमसे बात भी चाहां मैंने उसे बाध भी किया उसे वह क्या है कि यह फोटो दिखाकर उसे अर्जेंटली उठाके लाने को का है घ्ण याद निया थीक से याद कर ले भाई दो पेग अंदर जाएगी तो याद आ जाएग देगकर मुझे अपने दादा जी यादा रही है यह तुमारी तरह पूरी पूरी बॉटल पिलाते थे चकने के लिए बिसकिट खिलाया तदे चोटे-्छोटे बाई क्या का बिस्केट चखने में बिस्केट खिलाते थे हैं यहां बैठ कर पीने से याद नहीं आ रहा है जूले पर चलते हैं क्या हुआ या ताश्त आ गई बताव ना नहीं गई क्या गई अगर फोटो गवादी तो तेरी जान ले लूँगा बाई बिल गई से मेरा बाई दारी भी है इसकी उसे तो कुई जानता नहीं बाई इसे डूनेंगे तो कम से कम कुछ लोग बतातो देंगे बाई बाई जी आप यहां क्यों किसी और को याद कर रही थी बाली के आप भी पंच मार रहे हैं भगवान जी जब से पैदा हूँ तब से पंच मार रहा हूं इसमें कौन सी बड़ी बात है पापा यह है मेरी लाखों में एक भक्तिन भगवान जी पारवती मम्मी नहीं आई आपके साथ गनेश इसका जवाब दे दरसल मम्मी इस वक्त सीरियसली सीरियल देख रही है डिस्टब किया तो सीरियस हो जाएंगी इसलिए साइलेंट लिए आगए आप लोगों के यहां स्टारों के बीच में रहते हैं सारे कनेक्शन डारेक्ट हैं इसलिए पहले टेलिकास्ट हमारे होता है बाद में सब्सक्राइब होता है अब यहां क्यों आए भगवान जी तुम उस गनेश को जानती हो ना वो एक सेंसलेस केलेस यूजलेस यूजलेस नॉनसेंस कूल आपक इस गनेश से ज्यादा प्यार करते हैं यह डद की तीन हैं लेकिन गनेश इनकी चौत ही तुम्हारी वजह से दिम्धेर ने के कि लिए तुम्हें काम करना होगा अब बगवान जी उस गनेश की कुप सेवा करके उसकी तबियत को साधारण करतो यदि उसके थीक हो गये तो म पिल्कुल टेंशन मत लीजी भगवान जी मैं उसकी हाथ पर ठीक करके आपका पावर आपको दिलवा दोंगी मेरी बात का विश्वास किजी भगवान जी इस माई प्रॉमस वेदर ठीक नहीं है तुमारी ममी ने मैसेज बजाए चलो चलते हैं आप लोग भी सेल्फोन से इस्तमाल करते हैं अल्ली आइफोन तुम जरा पल्टो तो हम कायब हो जाएंगे आप कैसे जाएंगे भगवान जी चुहे पर बैटकी जाएंगे आज चुहा तो छुट्टी पर बापा ये बताईए टाइम क्या हुआ धाई बजा होगा चलिया ना इस त्री बैट गहाए न तुम अपने पापा को छोड़कर जा रहे हो अरे देख वो आ गई हाँ देख रहा हूं देख रहा हूं देख रहा हूं अरे फोन पर गई आप अब आक्टिंग शुडू कर अह क्या हुआ यह मरा है यह जिन्दा है यह देखने आई हो एक्चली मुझ में इतना पावर है यह बात मुझे पावर पता नहीं थी मैंने तो बस उस दिन ऐसे ही बोल दिया तो आप क्या करने का ही राता है मैं आपकी सीवा करके आपको पहले जैसा बिल्कुल ठीक कर दूंग ट्रेंड फॉलो नहीं करती ट्रेडिशन फॉलो करती है इसलिए यह मिक्सी है यह वाशिंग मशीन है विद वॉटर टैंक और यह वाक्यूम क्लीनर शुरुवात क्लीनिंग से करें अगर मेरी माँ इसे काम करते हुए देखती तो इसे अपने घर की बहु समझती है उपर वाला देता है तो चपर फार के देता है थैंक यू वेल्कम आपके हाथ पैर को कुछ भी नहीं हुआ था वह क्या है कि आपको गिरते हुए देखा ना तो शौक ट्रीटमेंट से ठीक हो गया और तोड़ते हुए आपको बचाने आगया तुम मुझे भूल गई लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूला तुम्हारे दोस्त तुम्हारा कि अबसे मारना चाहिए चला जा है अब तुम्हें परिशान का रहा है उससे बचने के लिए तुझे साथ लेके आए क्या लिडीज के लापणे में पढ़ता तुम्हारा प्रेंदों अपना मामला खुदी निप्टा हो चलो आजा यह निका आपसी मामला है दरसल क्या है कि मैंने इंसे कोई सेवायवा नहीं करवाई है बलकि यह एक मार्शल आट की ट्रेनिंग का एहम हिस्सा है मर्द इंस्टिट्यूट में जाके मार्शल आट सीखता है लेकिन औरतों को वहाँ जाने की जरूत नहीं है फाइट सीखने के लिए घर में ही सब कुछ है जैसे सील बटे में चटनी बनाते हो ना पल्टे से हलवा बनाते हो ना फाइट में भी ऐसी खिलना है सबसे पहले काम करो उसको कपड़े की तरह सुखा कर उस पर क्लिप लगा दो फिर पंच मारो या बाय हाथ का चाटा मारो चोईस तुम्हारी है आजा इस्तो यक्र इस्तो फिए बीर, इस्तो है यह यह बीर श्य successfully phrase येम कि और ले टा से के बंगड, you know that is ready? श्य सिर को मैं और तुमाई है यह है छूलै क्ट तुम्हारी है आटी बेक लूश्य को से है वह उग क्या तूम्ह है वह दरूस है सब्सक्राइब भी और तुम ज़ानते हो तुम सूपरमान मैं तुम क्या कह रहा हूं हम क्या झालकाओ इस तो बहुत कुछ नथसदर आ रहा है अज अज सुबह एक नमउना मिला जो अपने हैं अपको पैसे लेकर कर दो है अपने नाम कि खौफ से मुझे डरना अच्छा लगा बगवान कैसा होता है ये तो आइडिया लोगों को जरूर होगा लेकिन बेरागी कैसा है ये किसी को नहीं पता इसका जो नशा है वो किसी भी चीज में नहीं मिलता स्वामी सत्या इधर देख बहरागी किसी ने तुम्हारा स्केच बनाया है किसने बनाया ये पता लगा उसका हलो ये सब क्या हो रहा है सर क्या हुआ मुझे एक आदमी ने बहरागी का फोटो दिखाया और मुझे पूछने लगा कि बहरागी कौन है मेरी परिक्षा लेने के लिए आप इने किसी को भेजा था क्या तो पागल हो गया क्या मैं किसी को क्यों भेजूंगा वो अभी कहा मिलेगा मुझे नहीं पता है उसे देखेगा तो पैचान लेगा ना हाँ पैचान लूँगा कि तुम्हारा स्केच बनाने वालोई को 24 गंटे के अंदर लाकर तुम्हारे सामने कड़ा कर दूँगा फोटो तो नहीं मिल ले ये बाई लेकिन उसे कहां देखा है ये याद आ गया कहां कनक राज की दुकान के पास बैरागी को सिग्रेट पीते हुए हमारे आदमी ने इसी जगे देखा था यहीं उसने मुझे फोटो दिखाई थी उसे यहीं कहीं होना चाहिए उसे आसपास कहीं ढूनेंगे तो वह ज़रूर मिल जाएका आप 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 कि आप आप वहां पे बड़ी पब्ली के कट्टी है चल गया रहा है वह एक आदमी का स्केच बनवा रहा है कहता है कि जो उस आदमी के बारे में बताएगा उसे वह पचास जार देगा मेरागी का आदमियों चाल ले चाल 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 आप आप हाव बिल्कुल यह है वो उस दिन इसी को मैंने देखा दो वो देखो अधर वह है यह वो जो अधर अधर दो करते में अधर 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 भाई आप आप खेल बाई वो आप तक उस फोटो वाले को सिर्फ में अकिला भूण रहा थे लेकिन आव उसे पचास लोंग धून रहे पीशे देख पुरी बाराद खड़िये तुने जो जगे बताई वहां तो देख लिया, अगर तुझे कहीं दिखाई दे, तो बिना लापरवाई किये, सीधा फोन करना, तुना नमबर लिख ले मेरा, अबे तुझे बोलने है, नमबर लेख, 897-818 अलो कौन? तुम्हारा फ्रेंड हो मैं, फ्रेंड? हम दोनों का दुश्मन जब एक ही है, तो मैं तुम्हारा फ्रेंड ही हुआ ना, कौन दुश्मन? बहरागी, जैसे तुम उसे मारना चाहते हो, मैं भी उसे मारना चाहता हूँ, मगर हिम्मत नहीं है उसे मारने की, तुझे तो बस इतना ही पता है कि वो कैसा दिखता है, बगर वो कहां रहता है ये भी मुझे मालुक है, वो अपने सारे डील्स पहाड के उपर ही करता है, और डील के लिए वो अल्रेडी निकल चुका है, एक सवा घंटे में वो वहां पहुंच जाएगा, बहरागी, तुम्हाए मारने वाला बैच वही है, वही है बहरागी, तुम्हारी फोटो लेकर एड़क्वारी करने वाला, एए, उस बहरागी को मारने के लिए मैंने अपने बाप की कुलाडी पर धार करवाई है, इसकी बाडी लेंग्वेज चेंज हो गई है, इसका मतलब वही है वो पहरागी, पहले उसे, फिर बाद में इसे भी खत्म कर देंगे, वो खुद मौत के पास भाग कर आ रहे मेरागी, मेरे एक वार से दस करदने कटेंगी, तू डर जाएगा अपनी आँखें बंद कर ले सत्या, बंद कर ले सत्या, जगा! येर छЕगान जगानप टी जगाना! एचाना अनिया अंया बहाना! लगाना हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है इतने लोग तुझे मारने के लिए ढून रहें पर भी तो सही सलामत है यह देख इन का क्या हाल बनाया है मैंने आज के बाद तेरे उपर कोई भी आख उठाने की कोशिश करेगा तो उसका यही अशर करूँगा परलोग पहुचा दूगा उसको क्या है कि अगर मेरी कोई छोटी से भी मदद करता है तो मैं उसकी लाइफ सेट कर देता हूँ और तूने मेरी कोई मामूली हेल्प नहीं किये दोस्त आज के बाद तू मेरा गॉड है और मैं तेरा बॉड़ी गाड हूँ एक बार तू अपनी जिंदेगी की चाबी मुझे देदे फिर देख इन जैसे लोगों की जिंदेगी पर कैसे ताला मारता हूँ तू स्टेप बाइ स्टेप मेरा कमाल देखता जा यह तेरी रक् क PAR product समझ में नहीं आता मैंने उसकी लिए किया क्या है मुझे भी ना बताये तुमने उसकी कोई मदद की मैं कोई संथ नहीं हूं जो मदद करूगा मैं सबस्क्या उसे देख करके तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई बहुत बड़ी वज़ा है वो जिस से मिलता है जिस से उसकी जान पहचान है और जो भी उसके रिष्टेदार हैं उन्हें यहां लेकर आओ इंस्टिट्यूट खोलने के बाद ज्वाइन होने के लिए इतने सारे लोग पहली बार आए हैं वैरागी भाई ने बुलाया है चलो जैकी चैन शारुखान और मैं कहीं नहीं जाते उन्हें ही यहां लेकर आओ एजम गरगर जाकर के सिखाने वाला मैं कोई सेफ मास्टर नहीं हूँ श्रेंट मास्टर हूँ हें देखव सम उन्हें के पास तुम गएं तो और वो मेरा नाम सुनके डर जाता है पागल कहेंगा यही है वैरागी अगर यह वैरागी है तो मैं बिन ला देनू समझा मुझे तुम्हारी बात समझ में आ गई भाई तेरा ओफिस बॉय गणेश कहां है अरे बाबरे तुम्हें भी परिशान किया एक बाल बताओ भाई लबर को एक छोटी से भी खरोच आ जाती है तो वह वहां जरूर बहुत जाता है अभी वह लड़की का कुष्टों से धूर रहा करो भाई यही है गनेश की लबर का घर अचली वह पहले मुझे प्यार करते थी बाद में उसकी लेवर मन गई मतलब जमीन हमने तयार की और ख आगे केले के तने जैसी है उसके लिफ गुलाब के फूलों के जैसे खिले हुगे हैं आप कुछ भी करो उस गरेश को खत्म कर दो और इस रड़की कहाथ मेरे हाथ मेरे देदो भाईया वह सज बोल रही है क्या मैं इसको लाइन मार रहा हूं वह सांड की बहन है मेरी बहन से कोई प्यार करता है ये बात तुम लोगों को पता होती हुए भी मुझसे छुपी रही इसका जवाब है तुम्हारे पाप जोग हो जा तू जिसे प्यार करती है उसे भूल जा बहुत जीलिया मार डालूंका उसे इसने अपने बाप को नहीं छुड़ा तुम मेरा क्या हाल करेगा अरे बापरे बाई सारी बाई कसंसे मुझे नहीं पता था कि वह आपके बहन है कुछ मुझसे गलत निकल गया तो माप करता हुए क्यों पहरागी इसे खत्म कर दूं किया क्या बग रहा है तुम्हारी मेरी मेरी महां नहीं है क्या तुम्हारी वी मेरी वी नहीं यह कि बॉल बहुत चालाक है वो मुझे टरगेट बनाने के लिए उसने मेरी बहन को ट्राट किया नहीं छोड़ूंगा मैं उसे इस बार मैं यहां आपके लिए नहीं आया हूँ तुम्हें फोन करके मैंने ही बुलाया है तुम जिसे प्यार करते हो वो मेरी बेटी है तुम जिस बैरागी को ढून रहे हो वो उसकी बहन है मतलब बैरागी आपका बेटा है वो क्या है यह जानने के लिए तुम्हें पाश्ट जानना होगा चांग्रेचलेशन्स स्यादी तुम्हारी बेटी है न ‫ कहा है वह हमारी बेटी थे हमारी Adagy union कहां से आजएगी तुम्हारी शादी हुए आठ साल होगे और तुम्हारी बेटी को हुए साथ साल हुए लगता है पागल खाने से सिधे यहीं आया है चलो हमारी शादी को आठ साल हुआ है और हमारी एक बेटी भी है बहुत सोच समझ कर मैंने अपनी बहन के लिए तुम्हें सेलेक किया है फ्यूचर में वो मेरे रास्ते का रुकावट बन सकती है इसलिए आज से यह सारी दौलत भी मुझे मिली जो कुछ भी है शहस्त्रा के वज़े से उसने आज तक मुझसे कभी कुछ नहीं मागा सिर्फ तुम्हारे अलावा उसे कहीं दूर लेकर चले जाओ पेटा और शांती से अपना जीवन जीओ क्योंकि बैरागी कितना खतरनाक है यह मुझसे ज्यादा कोई नहीं जानता है शहस्त्रा तुम्हारा इंतिजार कर रही है कियो भाई मुझी को डूंड रहे हो ना इतनी तकलीफ यू ले रहे हो एक कॉल कर लिया हो ता मैं खुद आ जाता है कल सुभा एंटियर सेंटर के सामने सावित्री होटल में मिल लेते जल्दी आना नाश्ता साथ में करेंगे मेरागी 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 का अओवभर मेरागी कादमी हूब माप्रे यही है मेरागी ओसंट जरों से हांगि नाम क्या आप आप ऐाँ आप ऐसे घू रहे हैं सुआने जो olarak आपोट प्र हराद उल्स्क्रील做 secured भॉर से फ्रॉह को यह हो अजो क्या student आपैंगीक्ण क्या बाई आपका पोस्टर तो ब्लॉग बस्तर है हां बाई पाप कर दो बाई पबलिक रिस्पॉंस सॉलिड है हां अस्सम से बोल रहा हूं कहां है तू एस्टी वाले जंक्शन पर तुम्हारा पोस्टर लगाने की टेंशन में हो यहां आ जाओ ना भाई वहां से हिलना मत मैं अभी आ रहा हूं नहीं वेरागी पूरी सिटी में लोग आज तुम्हें पहचान पा रहे हैं यह सब उसी की प्लानिक की वज़ा से है उसे जो भी करना करके दिखाऊंगा है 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 राइट हो या रॉंग मुझे नहीं पता लेकिन हरे कॉट्टो पर तुमारी फोटो लगा दे कहा है तू में चौराय पर तुमारी फोटो देखके लोग सीटी बजा रहे हैं हम देखके अ कि मैं पहुच गए है तुमारी अरे पर दिख्यां कि धर है भाई कि अ चुद कि मैंने कहा पर तेरा ध्यान कि दर भाई को पकड़ने केलिए इसने मेरे को ही उढू़ू बनाए बना पोस्टर निकला हीरो आईसा ही लगा ना भाई फोटो हो जाए यह मोटे तू भी आजा भाई डालो नेरे इलनामात अब यह फोटो को मैं इंटरनेट पे डाल दूंगा तो इंटरनाशनल लेवल पे फेमस हो जाओगे ट्विटर में ट्विट्स होंगे फेस्बुक पर कहेंगे वाट्स आप जरो ताली बजाओ इसके बाद तो तुम्हारी वाट लग जाएगी इतने फेमस हो जाओगे कि हर जगा बैरागी ऐसे शेर की तरह खड़ा हुआ मिलेगा भाई आपको पता है लोग कवर पीच पर रहना चाहते हैं और आप हो कि लास्ट पीच पर ऐस करने वालों कोई फैन होते हैं आपने मेरी रियल लाइफ में जान बचाई इस डेम आपका फैन हो अरे ऐसे घुर घुर के मां देखिए आपको ऐसे देखके मुझे डर लगता है तू क्या बकरा है मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा कब बचाई थी मैंने तेरी जान आप बूल गए भाई आज से ठीक 15 साल पहले उस जापानी गार्डन में उस भवानी के साथ मेरी नोगजोग हो गई थी उस दिन क्या हुआ था कि मुझे मारने की हिम्मत किसने की है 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 मैंने ही मार आंकर सॉरी बॉल दे दीजिए क्या हुआ आंकर सॉरी बॉलने से बात खताब हो गए तो इसे क्यों मार रहे हो तो कौन हरे मैं इसका फ्रेंड हूँ गोना मेरे पैर पर चोट लगी थी तब इसने बैंडेज बांदी थी इसे कुछ मत कहना चोटी सी तो चोट लगी है दवा लगा लो ठीक हो जाएगी एसे नूबॉल लेकरा है मैं कौन हो तुझ जानता है क्या नहीं जानता हूं और अगर जानता तब भी ऐसे बात करता अब किसी को भी मारने से पहले उसकी आसपास वाले को पहले मारूंगा रोको रोको आजाओ आजाओ अरे गनेश सुनो मैंने बैंगलूरू के लिए तुम दोनों यहां से चले जाओ इसका टिकट भी बुक कर ले तुरी बैन मुझसे प्यार करती है भागने की सोच रही है मेरे साथ हिम्माद है तो रोक ले वैसा कहूंग यही सोच रहे हो ना तुमारी बैन है यह पता चलते ही मैंने अपने लव को लॉक अप में डाला और इसके साथ जोबी मेमरी इस ती उसे डिलीट कर दिया तेरी बैन से ज्यादा मुझे तुछ से प्यार है अभी तक नहीं समझा तेरे लिए अपने प्यार को कुर्बान किया मेरे लिए तू बह पिछले 15 सालों से जो बैरागी आज तक कभी किसी को नजर नहीं आया आज वही बैरागी हर किसी को नजर आ रहा है और उसकी जलक पारे के लिए शेहर के लोग बेताव बैरागी खत्म कर दूंगा तुझे अरे भाई तीवी तोड़ोगी क्या अरे यहां बिल भरने के पैसे नहीं है और तुम तीवी तोड़ा हो उससे मारने से पहले उस गनेश को मारना चाहिए उस कमीने की वज़े से बैरागी मिसो धिया इस पार दोनों को एक साथ खतम कर दूंगा फैन का स्विच अन करो भाई मेरे लिए एक बार अन करो भाई इस फैन को तो चालो नहीं कर पा रहे और वो तो बैरागी का फैन है उससे कैसे मारोगे भाई चुप-चाप टैबलेट खालो उन दोनों की मौत मेरे ही हातों आगी कि नसीब खराब होता है तम ऐसा ही होता है कभी टॉर्च लाइट के जैसे किसी को नहीं दिखाई देता था लेकिन अब स्ट्रीट लाइट के जैसे रोड़ पर आ गया देखा भाई तुम्हारे बाहर आते ही हर तरफ खामोशी छा गई कउवा भी काउं काउं करके उड़ गया पेकिन जाते जाते वो मुझे कुछ बता गया है उसका और तुम्हारा जरूर कोई लिंक है अब क्योंकि कववा शनी देव का वाहन है पहले यह आया तो शनी देव भी आएंगे बाहर आके पूरे शहर में घुम रहा है अभी तक उसे किसी ने क्यों नीं पकड़ पाएंगे उसे पकड़ने के लिए दिल्ली से एक विशेश ऑफिसर आ रहे हैं उनका नाम है के कटपा पुलिस की वर्दी में साथ चार्च शेर है वो उनकी एंट्री के बाद नो कमेंट ओनली मूब्मेंट हुआ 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 परागी तब तक जिम्दा रहता है जब तक शेर से सामना नहीं होता शेर के सामने आते ही खेल खत्म अगर मैंने कोली चलानी शुरू कर दी तो शंशान में जगें कंपड़ जाएगी अभी तच मैं नौसो निनान में एंकाउंटर कर चुका हूँ अरे ये कोई एमार्पी है जो बार-बार रट रहा है अगर आइसे ही काउंटर पे होता है इंकाउंटर जब मैं बोलता हूं तो सबको अपना मूँ बंद रखना चाहिए एक दम खामूश एक बार जब मैं स्क्रीन पे आता हूं तो राइटर की लाइनों की जगा अपनी लाइने बोलता हूं समझ मैं आया कि नहीं यू आर तो कटप पा हो या खाली डिपा खाकी वर्दी पोस्टमेंट भी पैंता है और रिक्षेवाला भी पैंता है अब क्या बता हूं सभी दिखते हैं सेम टू से कान है रे तो मेजर अब चाहिए इसना कड़क सेलिट क्यू मारा अठारा के बाद तो सभी मेजर होते ना हम लोग बहरा की है यह सबूत है किया तुम्हारे पास सिनिमा के पोस्टर के जैसा पूरे शहर में पोस्टर लगाए इसने अहां सुल्तान फिल्म के पोस्टर पर में अपनी फोटो लगाऊंगा तो क्या मैं सलमान खान मन जाऊंगा लॉजिक है तो यह कौन है भाई-राजू बेसि सब्सक्राइब रेकॉर्ड हो गया है और रेकॉर्ड को कोई बदल नहीं सकता चीची गुंड़े उंड़े नहीं इनकी जॉइंट फैमिली है माँ बाप चाचा चाची मामा मामी साला साली बड़े भाई छोटे भाई भांजा और भती जे आप आप हैरान हो जाएंगे परिवार को साथ रहता होगा चलो दिखाओ इसका घर है कि सर देखिए यही है इनका भाई राजू ब्रिंदाम मेकानिक का काम करने वाले का इतना बड़ा घर वो क्या है ना भाई दिन में पंक्चर बनाते और नाइट में वेंचर करते अगर घर में इसकी फैमिली नहीं मि यह बैरागी है यह भाई राजू अभी पता चल जाएगा चलो अंदर अरे चुप हो जा ऐसा बिसुरा गायक मैं आस्तेक नहीं देखा वह नहीं तू शंकर कुमार हूं साब दिखने में तो गोल बटोल गरनेश जी की जैसा है इसका नाम शंकर किस ने रखा इसकी माई शं यह लोग कोन है यह लोग कभी है सिर राजा राम मोहन राम सीता राम रोट पर जाडू लगाने वाले जहार구나 जैसे दिख रहा है दर असल यह नियूरो लोजिस्टेट इंकी जबान किसली है अरे जा भाई हलो जिवार पुरा बाहर हो कहा है और यह समझ गया क्रिकेटर के साथ इंजिनियर भी यह क्या को मिनेश कर रहे हैं सर इन लोगों को मेकैनिकल एंजिनियर बनाने के लिए भाई राजू को मेकैनिक ब हम सब एक यह फैमिली की लेडीज हैं तुमसे पूछा क्या को दर असल पुलिस के सामने सेच बुलना पड़ता है अब यह क्या है लगता है जैसे आई पिल जीत कर आए हो और यह आर्थी लेकर आई है वो क्या है ना सर भाई इतनी महनत करके आए इसलिए बहन आर्थी होता रही है भाई बिन लादेन के जैसा दिखता है और बहन ब्रिटिश की रानी के जैसी यह क्या कॉमिनेशन है आप चलो भाई पहले अपना ताया पे रहनते रखी भाई यह वैरागी की मार खाकर इसके ब्रेन का एक नस कट गया है यह कब कनेक्ट ह होता है कब डिस्करेक्ट होता है इसे भी नहीं पता अब यह लोग कौन है भाई के मदर और फादर हैं तो यह लोग कौन है बड़ी मा बड़े पापा वह लोग स्मॉल मदर और स्मॉल पादर मतलब बिलकुल सही बगड़े होसे तुने अच्छा मैच किया यह कौन है बिजली के खंबे के जैसा हमेशा इसके पीछे क्यों खड़ा रहता है मारूती नाम है इसका हमेशा भाई के साथ हनुमान की तरह रहता है और यह कौन है यह बुडु मारूती सब्सक्राइब हाई किसी डाल दू क्या नरसल क्या है आपको बहुत गर्मी हो रही है इसलिए ठीक है इवेंट मैनेजर के जैसे सब कुछ मैनेज कर दिया अच्छा तू इन सारे लोगों का क्या लगता है अब क्या बोलू यह मेरे होने वाले पती सर अहां यह क्या है यह तो बहुत शर्मा रही है लव मेरे जना नहीं यहां कोई भी एक भी विश्टादार नहीं है इस घर का नौकर अगर मैंने जुबान खोल दी तो तेरा काम तमाम हो जागा आपको जो भी इंफ्रमेशन चाहिए मुझसे पूछा मैं बताऊंगा पहले नीचे उत मैं आपको बताता हूं यह क्या है लेमंटी सर तेती शक्र के जैसा घट्या है आप पीलो सर मैं तुझे बताता हूं कि चाह कैसे बनानी चाहिए आधा लिटर दूद लेकर उसे गैस पर रख दो इसमें थोड़ा सा शक्कर और चाह पत्री डाल दो जब वह अच्छी तरह से तो उसमें थोड़ी सी अधरक डाल दो अब उसे पका के अच्छी तरह से पियोगे ना वर्ल्टकब जीतने जैसी खुशी मिलेगी अच्छा तू तो कुछ सच बताने वाला था ना अच्छा वो सच बोले तो अब बच्चा ने मिता बच्चा मले तो अच्छी अट्टिव नहीं कुछ और सच बताने वाला था ना अच्छा वो चाय बनाना वो तो मैं इसको सब कुछ बता दिया है है ड है रेल एंजन का साउंड और या जाए सावन्ड़ मेरे मारने के बाद साउंड ऐसे ही होता है तुबाँ मैं पता है मैं कौन हों तो आपके समझ में आ गया ना यह बहरागी नहीं भाइरा जोई यह क्लियर हो गया ना अब आप जा सकते हैं तुने जाने को बोला इसलिए नहीं जारा मैं यहां वापस आने के लिए जा रहा हूं यह बात ग्याद रखना यहां जरूर आऊंगा अगर मुझे सबूत मिल गया कि यह भाई राजू नहीं बैरागी है तो इसके पीछे सब को लाइन में खड़ा करके एक गोली मारूगा नहीं आपके लिए फैमिली सेट कर दी तूं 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 दादी को ज्यादा इस पिर्में जाए लूँ टंट्रूं तैंक्स गनेश किस लिए पहले पहले शवार में कभी नहीं आया थे सब तुम्हारी वज़े से हुआ है आम सो हापी तो इस मौके पर तुम्हें एक ट्रीट दू कैसी ट्रीट यानी मुझे लगा खाने की या पीने की होगी लेकिन देख लेता तो अब तो हमारी शादी होने वाली है लेकिन मैं तो समझा था कि ब्रेक अप हो गया है ये यू और लॉप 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 अब लॉप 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 तो तुम लोग रोए क्यों थे उस म्यूजिक में मस्त सेन था भाई यहां यह बैक्राउंड म्यूजिक नमस्ते मास्टर जी आजा सेन वाजा माजी कैसी है आप मैं ठीक हूं बेटा है हम गाउं से आ रहे हैं यह जानकर भी अमारा बेटा हमें स्टेशन लेने नहीं आया इस बात से मुझे बड़ी खुशी है क्यों मास्टर जी मैं चारा प्रेम करने लगा ना लड़की के साथ बैजी होगा बीजी है यह तो सही है लेकिन लड़की के साथ नहीं बहरागी के साथ वहरागी बतलब वह अभी तक उस पहरागी को भूला नहीं है आपने बच्पन में वो कहानी सुनाई थी ना चीटी और कबुतर की आज उसी कहानी पर वो फिल्म बना रहा है वहरागी ने उसकी जान बचाई ये बात उसके दिल पर असर कर गई थी और उसकी तस्वीर लेकर उसकी help करने के लिए घूमता फिर रहा था इसे avoid करने के लिए मैं अपनी transfer लेकर भद्राचलम चला गया था पर इतने सालों के बाद भी वो बात उसे याद रहेगी ये मैंने सोचा नहीं था लेकिन उसने तो सोचा यही है उसका character वैरागी आज के दिन पूरे शहर में इसी बात की चर्चा होती रही कुछ लोग इसे ही वैरागी मान रहे हैं और कुछ लोग इसे publicity stunt कह रहे हैं पर इसकी बारे में चैनल चेंज करो मुझे मेरा सीरील देखना है अब तक मेरा चैनल नहीं लगाया जल्दी लगा क्या कर रहा है आंकेल आंकेल अगर कटपा को यकीन हो गया कि तूं वही वैरागी हो तो अब तक का सारा किया अध्या मिटी में मिल जाएगा एई तू ही उससे बैरागी बनाकर बाहर लेकर आया और तूने उसे भाई राजू बनाकर उसकी फैमिली भी बनाई अब आगे तू क्या करने वाला है बताता तो कि शेर को घास खिलाओगे तो वह नहीं खाएगा खिलाने वाले को खा जाएगा अखिर तो एसा क्यूं कर रहा है आपने स्टिस्फैक्शन की यार तेरा स्टिस्फैक्शन फैक्शन से भी ज़्यादा डरावना लग रहा है ओ यह सब बहुत हो गया अब बंद कर यह सब लगया जिम्दगी के साथ खेल रहा है तुम यह बच्चों के साथ क्लें में लगे हुए है एप अब बंकर अपना बोप हू तुम्हारे साथ ग्नेश क्या कर ना चाहते है तो मैं कुछ पता भी है करना क्या चाहता है तु यह देखो मेरा हो नंशार साही टाइम में बच ज रिजॉर्ट में आएंगे तो ड्रेंग फ्री चखना फ्री मसाज फ्री और साथ में लेडीज भी फ्री मतलब टोटल फ्री बोलो मैं कब हूँ आपको जब मूड हो तब आजाईए मूड आउट हो तो चले जाईए और रास्ते में कार में हूँ फोन दखो में पहुंचा है क् कुछ काम था गया अब तू ही तो मुझे कुछ बताने वाला था हां बॉडी मसाज के साथ ट्रेंग प्री है चलो में क्या तो चलेगा क्या ओके गाइस मैं चलता हूँ कटपा का फोन आया है कि इससे फोन करता हूं उसका बैड मौनिंग होता है इस कटपा का नाम सुनते हैं पंची पी पाने नहीं पीते हैं आपका नाम सुनके क्यों पिएगा जब प्यास लगे कि तब पिएगा ना कहा हो घर में ही ना आप अभी बिल्कुल मत आईएगा हम लोग अभी घर पर नहीं हम लोग बाहर हैं तो तुम लोग कहा हो सुबस बस आरे मर्द लोग वाकिंग करके फिर जॉगिंग करके अभी आपके साथ फोन पर टॉकिंग करके बाजार में बस एंट्री कर रहें इस बड़ा कन्फ्यूजिंग है आपको मिल नहीं पाएगा ब मार्केट आएगा एक पचीस केजी मचली लेकर आऊं क्या वेजिटेरियन मचली कैसे खा सकते हैं इसने तो जबरदस्त पंच मार एक दो कदम आगे बढ़ जाएए फिर राइट ले लीजिए वहां पर तो सबजी बाजार आएगा सही कहा आपने आप नहीं आ सकते फासला बहुत लंबा है बिल्कुल गलत मैं अभी वहीं हूँ तुम लोग कहा हो यह बता यहां सब्जी मिलती है ना हम लोग वहीं पर है सब्जी बाजार में सब्जी बाजार में सब्जिया ही मिलती है कुलर और फैन नहीं तुम लोग कहा हो यह बताओ कटपा जी मुझे आप दि पीछे मोड़ कर देखा तो दिखाई दियें आप पीछे मुड़कर देखा तो दिखाई दिए आत में थैली देखकर तो यकिन करो सार हम सबसी खरीद रहे हैं सबसी खरीदने के लिए इतने सारे लोग क्या हुआ मैंने कहा रहा है चोटे से चोटी चीज भी खरीद ने था हम साथ में जाते हैं ऐसा लग रहा है जैसे बहुत अब यहां देखकर जस्टिफिकेशन रॉंग है फिर्स्स वेरिफिकेशन ने स्कांफिकेशन उसके बाद नोटिफिकेशन आए डोंट लाइक इस कांड ओव कंफरन्तेशन इन और पूटिंग में इरिटेशन माइंगर विल बिकम सेंसे इंसें शेंशन स्टॉप य इन ओशन आप वन स्टेशन डाट इस पुली स्टेशन यू आरें फ्रस्ट्रेशन चुप जाओ वह कितना खतंडाक लग रहा है शक्ल से ही वह सबसी खरीदने वाला नहीं लग रहा है अब खाली फोकर गाली बात दिजिए सर्ण यह 24 करेट्स का सोना है मुझे तो यह कहीं से पीतल भी नहीं दिखरा तुझे यह सोना कहां से लग रहा है यह क्या कह रहे है आप बैंगन में कभी गन रहती है क्या नारीयल में नारी होती है क्या दूदी और कटणी का आपस में कोई रिष्टा है क्या बताइए मुझे समंदर और जहाज हमेशा साथ रहते हैं अगर उ से इनका कोई लेना देना नहीं है गुण शेकर से गुण विनायक से विने और इन दोनों को आपस में मिला दिया जाए तब बनते हैं भाई न्यूज कवरे से ज्यादा तो इसे कवर किये जा रहा है यह बैरागी है या भाई राजू मैं अभी साबित करता हूँ अगर तुझे बैरागी को मारना है तो में सबजी बाजार में आजाओ अभी नहीं छोड़ूंगा मैं तीछे अब क्लियर हो जाएगा अगर इसने हथियार उठाया तो कन्फर्म हो जाएगा यह बैरागी है उसके बाद खेल खत्म सुनाओ अभी तलबाल उठाओगे तो कन्फर्म हो जाएगा तुम बैरागी हो अगर है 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 अगर यह कि अधुर दूद्ध यह कि अधुर्वाण कि तरह भाग रहे हैं यहां सिर्फ चार पुलिस हैं वहां 400 पुलिस मिलेगी पहचान लिया तो काम तमाम कि अन्यूंट सब गो अरे पास्क जब चल दी कि ओल और मार पाज़ा जब तक तुझे मार नहीं दूगा या पीछा नहीं चूंगा कि अ हो रोफ रीव माल जरी आंगा। पॉह माले लिए न्यार नचे ओपसक्णा । हुच्छ को प्सकतम बड़े को प्टे किव दिह हो वे जिए वे वे थे वे भिले वे वाल क्या देख रहे हो तूं देख रहा हूं यह पेंडिंग अच्छी है यह पेंडिंग करने वाली तू देख लो अबे रोक ले कंट्रोल कर अपनी आखों को परना पता नहीं क्या हो जाएगा गड़ड हो जाएगी कंट्रोल क्यों वे यह लड़की तुछ से प्यार करती है और तू इंकार करता है तू दिखने में मेरे जैसा लेकिन है नहीं तू मेरा डुपलिकेट है तो तू ही डबल एक्शन दिखा ना ओवर एक्शन ऐसी लड़की को लाइन मारने के लिए लोग लाइन में खड़े रहते हैं और यह तुझे लाइन मार रही है पेन में जैसे कैप चिपकता है और तू इतना गाप दे रहा है तू मेंटल है क्या सेंटिमेंटल हूं अभी उससे प्यार नहीं करता है आखिर क्यों बैरागी की बैन है ना जान गई खड़े में ऐसी लड़की को खो देगा तो जान का क्या क क्यों तु बोल रहा है मुझे बिल्कुल सही लग रहा है चांड जैसी लड़की तुझे देख रही है और तू अपनी शकल चंद्रक्रेंट जैसी क्यों बना रहा है एक बार तेरा फॉर्म चला गया उसके बाद कितना भी किसले बॉल सही नहीं पड़ेगी अब बस करो नहीं मैं तुमसे नहीं कह रहा है तू लाइन मार रहा है या मैं भगा के लिए जाओ तू अंदर जाया अंदर क्यों जाओ तुमसे नहीं कह रहा हूं सर वो बैरागी की जिंदगी के साथ खेल रहा है और आप इत्मनाम से पेपर चेक कर रहे हैं यह लीजे सर उसे अभी फोन केजिए और सब को छोड़ कर आने के लिए कहिए सर क्यों आने के लिए कहूं उससे कहूं कि जो कहानी सुनाई थी वो गलत है तुम सबको सिर्फ और श शहर में तहशत फैल जा दी थी और अब उस पुलिस वाले के डर से मुझे भागना पड़ रहा ऐसे ही जलता रहा तो इस शेर को चूहा बनना पड़ेगा वो इस वक्त मेरे साथ जो भी कर रहा है वो उसे बहुत भारी पड़ेगा उसकी जिंदगी में मैंने सुनामी नाला हो जाएगा क्या कहना चाहता है तो इस पागल की बात मत सुनतो अरे नली तुझे बीच में घुशने की ज़रुत नहीं है ऐसे रिटायर गुंडों को अपने साथ रखोगे तो तुम्हारा सटर जल्दी क्लोस होने वाला है तुम इस उल्फा बेच के साथ घुमना छोड़ अब तु कुछ भी कर जा कुछ भी नहीं तुम्हें क्या चाहिए यह बोलो तु यहां से जा ठीक है जाता हूं भाई आपको यहां बात बताने के लिए था अब जाके मुझे याल आया है घर में दूद का पैकेट खतम हो गया है यह लेचा दूद लेगा रहा है अब किसी की भी लेगा तेरे लिए मिल्ली का दूद लाता हूं आज रात ही उसे मारना है किसी भी तरह से यह पाएगा अपने सारे लोग उसकी बाते मानने लगे तो फिर बाहर से आद्मियों को बोला लगता ही ये कव्वाली का बैच भाई को छोड़ेगा ने भाई के उपने से पहले इने सुलाता हूँ क्या रहे भाई को मारने आया था क्या मेरे होते भी नहीं मार पाएगा मेरे पंच की वालेडिटी बहुत है या टाइम पर लग जड़ा हूँ मैं कैसे मार रहा हूँ तुम लोग कैसे ओड़ रहे हूँ मेरी समझ में नहीं आ रहा हूँ यह टकले मैंनच से सीड़ी चड़कर उपर आया ना शॉटकट से भेज देता हूं तुझे इंजॉय दी एंटी ग्रैविटी इफेक्ट सारी भाई वो कपाली के छोकरे लोग आपको मारने के लिए फिर से आये थे आपको डिस्टरब ना हो इसलिए उन्हें सुलादी है मुझे नहीं गणेश यह सब तुझे मारने आये हैं इन लोगों को मैंने ही बनाया है भाई अगर मैं मर गया तो आपको बचाएगा कौन मैं आपके बैक्बोन जैसा हूँ यह सब लाइटली लोग जाओ सोजा ओके मैंने बोला सोजा यह मेरे लिए बैक्बोन नहीं बैक्पेन है इसे अभी खत्म करता हूँ नेताओं के जहांसे में आकर वोट डालने वाला में वोटर नहीं हूँ शूटर हूँ तुम्हारी आखों का गुस्सा बता रहा है कि तुम्हीं बैरागी हो इतने दिनों तक मैं इसी सीन का वेट कर रहा था अब तुम्हारा सीन खत्म हो गया समझे यह तो सिर्फ ढरा रहा था अब तुझे अंदर टालूंगा अपी बर्थ डे टू यू आपी बर्थ डे टू यू माई डियर आप इंग्लिश में वीक है इसली मनें हिंदी में लिखा है इन्हीं का बढ़ दे हैं गब वह था इसका जन्म बताता हूं सर हमारे भाई में साइन की साथ तारीग को साथ बचकर साथ मिनिट में रोते हुए बाइदा हुएGroup यह है तुम जलने के और बड़े केक को काटने के लिए बड़ा हत्यार भी तो चाहिए न प्रशन जितना भी बड़ा हो जवाब सरण होता है तेरा बस चले तो तू दावद इब्रहाहिम को भी जॉन इब्रहाहिम बना देगा केक काटने का टाइम हो गया सर मैं काटो ना ऐसे क्यों देख रहे हो भाई हर साल आप अपने बड़्डे में केक तो काटते ही हो ना कम आउन कट अपनी बेहन को और अपनों को पहले केक खिलाते हो ना यह क्या भाई आप और भूल गें नेक्स्ट अपने पैरेंट्स के पैर चुआ और उनके आशिरवाद लेलो जल्दी अरे यह सेंटिमेंट है या मैनेजमेंट अरेंजमेंट इंजोईमेंट सार वाई इनको भी खिलाव बुलेट से तुम्हारी तस्वीर बनाई है मुझे केक और जोग दोनों बिल्कुल पसंद नहीं फिलाल इस वक्त तो तू मुझसे बच गया है लेकिन तुझे ससुराल पहुंचाने के लिए मैं यहां बार-बार आता रहूंगा यह फेकू के रियाक्शन से आप रिलेक्स रहो जाओ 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 यह बबर शेर यह तेरा कैसा बड़े सेलिबरेशन है तु इतना हट्टा कट्टा मजबूत आदमी है लेकिन तुम्हारा दिमाग अभी भी बच्चों जैसा है तुम्हें पता है ना वह तुम्हें कितना बेवकुब बना रहा है जा फिर तुम्हें उस बारे में कुछ भी क्या है केक को अ अब तुझो कहेगा मैं यकीन करूंगा अब बोल कि हैपी बड़े टू यू बड़े केके बड़ेशन क्या बटर इसकों मैंने उसके death day का plan किया तो से मेरा ही birthday plan कर दिया मेरी ़िया मेरी से तुसे कोई मतलब ही नहीं उसके मन में जो आता है वो करता रहता है हस्ते हस्ते वो मुझे नर्क दिखा रहा है उसके प्यार के नाटक से मैं परेशान हो चुका हूँ मैं उसे मारना चाहता हूँ पर कुछ और ही हो रहा है उसका गुस्सा बढ़ाने के लिए उसे जबरदस्ट चोट पहुचा नहीं होगी उसके माबापको खत्म करता हूँ कि अब कि अब हुआ कि अब मुझे आने में थोड़ी देर होगी मुझे एबियन कॉलेज में एक एक्जाम के इन्विजिलेशन के लिए जाना पड़ रहा है तुम कॉलेज में ही आजाओ हम वही से फंक्शन में चले चलेंगे ठीक है वही आ जाना कि अब है जेशी जिटना जानता हूं उतना ही लिखाओं बागी का आप समहाल लीजेगा अब हैं आपके पास पर्ची है ना मुझे पता है आपको मुझे भी आक परची निखा दिखा दो पही आपको प्रची क्या हुआ इतनी जल्दी हो गया तो फिर से इंग्साम दे दूंगा मर गया सब्सक्राइटिंग हैंड ओवर यूर आंसर शेट्स बेटा तुम अभी एक्जाम दे रहे थे ना कहां जाना है पेट्रोल खत्म हो गया लगते आजाओ मेरी गाड़ी में आकर बैठ जाओ क्यों बेटा एक्जाम तो ठिक गया ना क्या हुआ ऐसे क्यों गूर रहे हैं तुम मुझे बहुत देर इंतजार करना पड़ा अरे बापरे चली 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 वहां की सारी अरेंजमेंट्स हो गई हैं लेकिन इंगेजमेंट रिंग तो हमारे पास है जी क्यों इतनी टेंशन लेरी हो आप सुलिए थे सही ज्यावर क सब्सक्राइब यहां तुम यहां क्या कर रहे हो यह क्या वाई एक्जाम हॉल से मैरेज हॉल तक आपको गाड़ी में बिठा कर लाया गया अब यह यंग हो आपका इंगेजमेंट हो रहा है ज़रा देखो तो सहीं कि दूले वालों की तरफ से मेरे माबाब आपको यहां दूला बना कर लेकर आए और मेरा इंगेजमेंट क्यों आप फिर से गैरेज ने चले जाए इसलिए आपकी मैरेज सेट की है वर्थ डी में जैसे केक काटते हैं न वैसे ही टुकड़े टुकड़े कर दूंगा मैं सब्सक्राइब कर दूंगे तो इस मुस्टंडे की शादी क्यों नहीं हो सकती बला लड़की का बाप कॉन है सारे अरेंजमेंट बिल्कुल पुकता है ना आप ऐसे ही तो आपको कोई दूला नहीं समझेगा शादी में काम करने वाला समझेगा जल्दी से कबड़े बदलोर चलो अब देखना यह है कि यह शादी कैसे होगी तैंक्स सर जी क्योंकि शादी तो आप ही करवाने वाले हो तो मैंने क्या कहा और यह क्या कह रहा है टाइम हो रहा है दमाद जी कहा है वो रहे सर हाई दमाद जी सर तुम कौन इस एरिया का सी आई हो सर ठीक तो यहां पर जितने भी लोग हैं उन सब पर अपनी नज़ा रहा है पता है वो कौन है सी वी आई चीफ नाम है नाग भुशन कुछ भी अगर गरबड किये तो बुलेट सिधे अंदर वो फायर ब्रेंड है तो मै अब आज़ी नहीं है वाई राजु बी ए म में एम बी ए एम कॉम ए एललवी एलाइसी यह एलाइसी क्यों है क्या है ना कि एलाइसी एजंट का काम करते हुए उन्होंने सारी डिगरी की पड़ाई कर ली आईसी मेरी बेटी भागी लक्षमी अगल विद गन वागया से टी ओनली शूटिंग जादी यह मुझे बहुत पसंद आया एक बार शूट करके देखो प्लीज जादी शादी की बार शूट कर देना आकर जाएगा कहां यह हमारा घर जमाई बननने वाला है अरसा लग रहा है मेरे कोट ले जाने से पहले ही कि तुझे बेडरूम में मार देगी सी मिस्टर भाई राजू तुम्हारे डिग्री देख कर लगता है तुम बहुत इंटेलिजेंट हो मैं सिर्फ थर्ट डिग्री की बारे में जानता हूँ इन सब डिग्री की अच्छी ग्रिप है वो तुम्हार नॉलेज़ टेस्ट करने वाला है ओके वह कुछ भी पूछे आप टेंशन मत लेना वाट हूँ वाई येस नो सिर्फ इतना बोल देना बाकी माँ सब्सक्राइब इए बाल को किस न ने किया वाट ये अस्टीम अजिनन का विश्कार जेम्श वाट ने किया राइबंट्फ बबनेफुल मैं के अक्ट में रहता है yes right answer, high five esinращal question please बर्फ बरफ वह डीरीक नीड Śनो यहाहाई ब्सक्राइब के दो ड्रीज करेकिर? वे इंडिन कॉउवरेस कि श्वापना किस ने की? झाल में कॉंगैस के अल्यूम तैकले है पॉरेक्ट गौरेक्ट है करेक्टिर है का सिंबल क्या है सा इस को दो बार सिधा काटिये है दो डॉलर को अशुरे मप्लाए द शुड़र को भाई को ढर लगता है को प्लच से ढर लगता है अब अब ऐखाना अब शूट कर लोज दारी डामाद जी तो पॉइंच ब्लैंग तुक रच्ष में ना। आराम से शूट कर सकतियों बेटो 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 बाटो अमधो विछ थरू अधिस करनें वह आ पहली बने बाता है। मैलंग नटीन संगीत जानते है अब करना यह निरत्ती शंगीत नहीं च intuition मेंайте दांस स्टेप्स करने के बाद स्टेज पर आया हूं यहां कौन सी मुश्किल है बताओ कौन सी स्टेप देखना चाहोगे आँ वीना वाला स्टेप दिखाऊगे अब बद करो बद करो बद करो बड़ा पुराना स्टेप कर रहे हो भाई अभी नया वाला दिखाएंगे तांस बड़ा असान होता है तुम तो मेकानिक हो ना पंक्चर बनाते वक्त रिम निकालकर बोल्ट निकालते है ना पंक्चर बनाते वक्त अवा भरते ना अलकालका पिछवाडे को हिलाते रो ऐसे बस हो गया ये कर वक्त रहे हो गया अब बेड़ा धमाजी कहां गायब हो गए है कि शास्त्रा वो लोग भाईय को मारे है मौत के पास पर आगी तुम्हारी जान है ना यहां तुम्हारी जान जा रही है जंदी से आजा वर्ना उसकी लाश भी नहीं मिलेगी कि अ May síndo आगका अ. कि अ. कि जा़ मौत कि स्थ 것은े он. बिस्ट्षी क्यू कि डागी ढावे जां डै कि अगा रात रा जान से जार बेड़ा बेड़ लाड़ कि दिल की धड़कनों के साथ यही सोचता रहा कि मैं तुझे कैसे मारू आज मिला है तू सारे हिसाब चुकता करूगा कि तुझे मारने के लिए मुझे अपने दुश्मन से हाथ मिलाना पड़ा कि हेल्प के नाम पे हेल दिखाएगा तू हां यह सब मैंने आपको खुश रखने के लिए किया है भाई तू मरेगा तब मुझे खुश ही मिलेगी अब यह मर चुका है इसे भूल जातू यह क्या क्या तुने दोखार हार्ट अटैक से भी टेंजर होता है यह एरिया तुम्हारा नहीं हमारा है इसके रहते तुझे मारना मुश्किल था इसकी यह इसे तेरे ही हातों मैंने आज मरवा दिया अब तेरा काम हो जुका वेरागी अब इस सिटी का मैं हो वेरागी मैं हो वेरागी भाई को मुझे मारने का अधिकार है क्योंकि मेरी जान भाई ने ही बचाई है भाई को मुझे मारने का पूरा राइट है प्रको कि मुझे अर जान भाई मैं पूरापDD क्या यह सिक्सपक बाई तो कपका करके छोड़ चुके हैं तुम तो मुझेट होगा अगर मेरी मौत से ही आपको खुशी मिलती है तो मारती ही मुझे भाई एक बार फिर आपने मेरी जान बचाई नइए प्लीज इसे मेरी हल्प मत समझो तुम्हें अपना आदमी समझकर मैंने बचाया है एक बार तुम्हें बचा कर मेरी जिन्दगी प्लाट्फरम बन गई है अब मेरा पीछा करना चोड़ दो प्लीज यार प्लीज आपने एक बार फिर से मेरी जान बचाली है भाई तो आपकी जान बचाने के लिए मैं सोच ये क्या करूं तो यार तू समस्ता क्यों नहीं कि इस तरह क्या देख रहा है तो इतनी दिनों ते क्यहीं सोच रहा था न है कि ये मेरे साथ क्या करेगा इसने तुम्हें पुलिस ऑफिसर बना दिया कवे का और तुम्हारा कोई लिंक ज़रूर है तेरी जिन्दगी को प्लैटफार्म नहीं यूनिफार्म दिया इसने है और ये सब इसने मेरे साथ मिलकर किया है मैं इसका चाचा हूँ एक दिन तू उस कपाली गुंडे से डर कर भागा था ना वो टू के रन पुलिस ग्राउंड में जो कुछ भी तुने किया वो सब फिसकल टेस्ट था तुम जो उस दिन मुझे मारने आए थे एक्जाम के हॉल में वो तुम्हारा रिटेंट टेस्ट था आज सिर्फ तुम्हारी इंगेजमेंट ही नहीं हुई पुलिस इंटरव्यू भी हुआ डिपार्ट्मेंट के द्वारा कियेगे सारे टेस्ट में तुम फिट हो अभी तुम और मैं सेम डिपार्ट्मेंट पे हैं यह लो तुम्हारा ट्रेनिंग ओडर तुमने यह सब क्यों किया उस भावानी को मारने आये थे तब आपने कौन सी ड्रेस पहने थी जरा याद करो ना भाई उस ड्रेस में आप अच्छे लग रहे थे मुझे लगा आप पुलिस वाले हैं लेकिन यहां आने के बाद पता चला कि पुलिस खुद आपको ढूंड हो रही है आपने मेरी मदद की ना भाई इसलिए मैंने आपके साथ यह सब किया आपको मैंने पुलिस वाला बना दिया और आपकी जिन्देगी सुधर गई असल में ये तरह साथ क्या करना चाथा तुझे कुछ पता भी है पूलीस बनाना चाहता ये तुझे खतम करते इसे खतम कर दे तुम लोग को देखे हैं वहत खुशी हो रही है तुम लोगों के लिए चाय बनाओ क्या वन बाई फाइफ इस्ट्रॉंग ये लाइट जो कुछ शक्ति हर इनसान के पास एक समान होती है पर उस शक्ति का उप्योग कैसे करना है यह सोच पर निर्वर करता है